हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Redmi Note 13 Android mobile phone में अगर आपके मोबाइल फ़ोन की इनकमिंग कॉल अगर स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होती है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है ना कि हमारे फ़ोन पर कभी भी इनकमिंग कॉल आता है तो रिंगटोन की साउंड की आवाज़ तो आती है, लेकिन इनकमिंग कॉल स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होता है, मतलब कि दिखाई नहीं देता है। तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है, देखिए सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना रिबूट करना है। फ़ोन को रिबूट करने के लिए आपको फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा ये वाला, इसमें आपको रिबूट का ये वाला ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा। फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रिबूट करने से ये होता है, हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है मोबाइल फ़ोन को रिबूट करने से। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपके मोबाइल फ़ोन का ये जो कॉलिंग का ऐप होता है ना, इस कॉलिंग के ऐप को रीसेट करना है, यानी कि इस कॉलिंग के ऐप का डेटा क्लियर करना है। कैसे, देखिए अगर आप इस कॉलिंग के ऐप को उंगली से आप दबा के रखेंगे तो आपका ना ये छोटा सा पेज ओपन हो जाएगा। इस पेज में आपको ये ऐप इन्फो लिखा हुआ मिलता है, इसे आपको टैप करना है, या फिर सर्कल के अंदर जो आई बटन है इसे आपको टैप करना है। आपका ये पेज ओपन होगा, इसमें आपको स्टोरेज पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये क्लियर डेटा पे टैप करना है। आपका ये पेज आएगा ना, इसमें आपको क्लियर कैच का ऑप्शन पहले टैप करना है। अब आपको इसे ओके करना है, तो आपका ये जो कैच के सामने वाला डेटा है ना, ये आपका जीरो हो जाएगा। इसके बाद आपको इसे क्लियर डेटा पे दोबारा टैप करना है, तो आपका ये पेज आएगा, इसे ओके कर देना है। तो अब आपका ये यूजर डेटा के सामने वाला डेटा आपका जीरो हो जाएगा। इस तरीके से आपको है ना अपने मोबाइल फ़ोन का मोबाइल फ़ोन का जो कॉलिंग का ऐप है इसे आपको रीसेट करना है, जिससे आपके फ़ोन की जो इनकमिंग कॉल स्क्रीन पे शो नहीं होती है, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। ठीक है ना। अब दोस्तों अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन का ना सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी फ़ोन में अपडेट आ जाता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर अगर अपडेट नहीं होता है ना, तो इससे हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर कुछ कमियां आने लगती हैं। तो आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं आपको चेक कैसे करना है, देखिए सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये अबाउट फ़ोन के सामने अगर इस तरीके का ये अपडेट का बटन दिखाई देता है तो इसे आपको टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फ़ोन की जो इनकमिंग कॉल स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होती है, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। ठीक है ना। अब दोस्तों अगला प्रोसेस करना ये है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज फ़ोन को रीसेट नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, रीसेट या फिर फैक्ट्री रीसेट, इन दोनों में से एक लिखना है। आपको नीचे फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन शो होगा, इसे टैप करना है।
आपको फैक्ट्री रीसेट के इस पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की जो इनकमिंग कॉल स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होती है प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद आपको फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है ना। तो दोस्तों मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे तो इससे आपके फ़ोन की जो इनकमिंग कॉल स्क्रीन पे शो नहीं होती है ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होता है ना, अपने मोबाइल फ़ोन के सर्विस सेंटर चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर में कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी के कारण आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज़ आपको अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा, ठीक है।